नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल Jyotish Granth Ganga में। जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल Jyotish Granth Ganga में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको जो उपाय बताने वाला हूं बहुत ही चमत्कारी और बहुत ही अचूक उपाय है। मां लक्ष्मी ने स्वयं कहा है कि जो भी व्यक्ति इस मंत्र का जाप करेगा उसके घर में मैं स्थायी रूप से निवास करूंगी। वह व्यक्ति कुबेर के समान धनवान हो जाएगा। तो बहुत ही चमत्कारी उपाय है जिसे महालक्ष्मी ने स्वयं वर्णित किया है। शास्त्रों में वर्णित है ये उपाय और इस उपाय को करने से धन का अभाव सदा सदा के लिए समाप्त हो जाता है। किसी भी तरह से आप आर्थिक रूप से परेशान हैं, व्यापार में आपकी वृद्धि नहीं हो रही है, धन की प्राप्ति नहीं हो रही है, धन आते आते रुक जाता है या फिर धन कहीं आपका फंसा हुआ है। किसी भी तरह से आप आर्थिक रूप से परेशान हैं, चाहे आप कर्ज में डूबे हुए हो, चाहे आपके घर में धन आता है और रुकता नहीं है। ऐसा भी सुना है कि बहुत से लोगों के पास धन तो बहुत आता है लेकिन रुकता नहीं है, कर्ज में चला जाता है, बीमारी में खर्च हो जाता है, दवाओं पर खर्च हो जाता है, कोर्ट कचहरी मुकदमे में खर्च हो जाता है, किसी न किसी तरह से धन व्यर्थ में खर्च हो जाता है और अधिक धन कमाने के बावजूद भी धन का अभाव घर में सदा बना रहता है। इसके लिए हमेशा कुछ न कुछ विशेष उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि मां लक्ष्मी जो है वो चंचला होती है, एक जगह पर रुकती नहीं है। तो इनको रोकने के लिए, इनके स्थायी वास के लिए मां लक्ष्मी की आराधना करने की आवश्यकता है, मां लक्ष्मी की पूजा करने की आवश्यकता है। देखिए, बिना मेहनत के धन प्राप्त नहीं होता है, परिश्रम तो हमें करना ही पड़ेगा। सिर्फ मंत्र जाप करने से धन नहीं आता है, लेकिन परिश्रम हम सभी करते हैं, पर धनवान हर कोई नहीं बनता है। धनवान वह व्यक्ति व्यक्ति बनता है जिसके ऊपर मां लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। जो लक्ष्मी की आराधना करते हैं तो हमें आराधना की आवश्यकता है जिससे कि मां लक्ष्मी स्थायी रूप से हमारे घर में वास करें और स्थिरवास मां लक्ष्मी का हमें हो। जब जो भी धन हम कमाते हैं हमारे घर में वो संचित हो, व्यर्थ के खर्च में ना जाए, दवाइयों में खर्च ना हो, कर्ज में खर्च ना हो, धन का अभाव न देखना पड़े। इसके लिए आज का जो ये प्रयोग है बहुत ही चमत्कारी और बहुत ही श्रेष्ठ प्रयोग है। इस उपाय को देवराज इंद्र ने स्वयं किया था।
जब सभी देवता धन विहीन हो गए थे तो समुद्र मंथन के दौरान मां लक्ष्मी के प्रकट होने पर देवराज इंद्र ने मां लक्ष्मी की स्तुति की थी। इससे खुश होकर मां लक्ष्मी ने देवराज इंद्र को ये वरदान दिया और कहा कि तुम्हारे द्वारा किए गए यह द्वादश अक्षर मंत्र का जाप कोई भी व्यक्ति प्रतिदिन तीनों संध्याओं में अगर भक्तिपूर्वक करेगा, श्रद्धा के साथ करेगा तो वो कुबेर के समान ऐश्वर्य युक्त हो जाएगा। तो शास्त्र में स्वयं वर्णित है ये उपाय। और शास्त्रों में वर्णित है कि महालक्ष्मी के आठ स्वरूप होते हैं। लक्ष्मी जी के ये आठ स्वरूप जीवन की आधारशिला है। इन आठों स्वरूप में लक्ष्मी जी के जीवन के आठ अलग अलग वर्गों से जुड़ी हुई है। तो लक्ष्मी जी के इन आठ स्वरूपों की साधना करने से हमें सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति हो जाती है। जैसे अष्ट लक्ष्मी की साधना करने से जीवन में धन का अभाव समाप्त हो जाता है, कर्ज के चक्रव्यूह से बाहर आ जाते हैं, आयु में वृद्धि होती है, बुद्धि कुशाग्र होती है, समाज में मान सम्मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है, स्वास्थ्य अच्छा रहता है, सेहत अच्छी रहती है, अन्न धन और वंश सभी चीजों की वृद्धि होती है। मां लक्ष्मी के अष्ट लक्ष्मी स्वरूप की पूजा करने से और इस मंत्र के जाप करने से मां लक्ष्मी के जो अष्ट लक्ष्मी स्वरूप है, इनके नाम है श्री आदि लक्ष्मी, श्री धान्य लक्ष्मी, श्री धैर्य लक्ष्मी, श्री गजलक्ष्मी, श्री संतान लक्ष्मी, श्री विजय लक्ष्मी या वीर लक्ष्मी, श्री विद्या लक्ष्मी, श्री ऐश्वर्या लक्ष्मी। तो इन आठों स्वरूपों की जब हम पूजा करते हैं तो जीवन से अभाव, किसी भी वस्तु का अभाव वो समाप्त हो जाता है। धन का अभाव सदा सर्वदा के लिए समाप्त हो जाता है। अब कैसे करें मां लक्ष्मी की आराधना? दोस्तों, इस प्रयोग को करने के लिए सबसे अच्छा दिन होता है शुक्रवार का दिन, और शुक्रवार के दिन मां महालक्ष्मी का ही दिन है। तो इस दिन जब हम महालक्ष्मी की आराधना करते हैं तो मां लक्ष्मी की विशेष कृपा हमें प्राप्त होती है। अष्ट लक्ष्मी की पूजा शुक्रवार के दिन ही होती है और रात के समय ये पूजा की जाती है। रात में 9 से 10 के बीच का जो समय होता है अष्टलक्ष्मी की पूजा के लिए विशेष शुभ फल देने वाला होता है, क्योंकि ये समय बहुत ही शांत समय होता है। शांत माहौल में, शांत परिवेश में इस लक्ष्मी की आराधना की जाती है और गुप्त रूप से ही आराधना की जाती है। हमें किसी को भी इस मंत्र जाप के बारे में, इस प्रयोग के बारे में बताना नहीं है। किसी को भी, मतलब बाहर ही किसी को, परिवार में तो आपके घर के में जितने भी घर में लोग हैं उन्हें तो पता चलेगा ही कि आप पूजा कर रहे हैं।
जैसे बाहर भी कई बार होता है ना, लोग पूजा करते हैं और दूसरों को बताते हैं जाकर कि मैंने आज ये पूजा की और मुझे इस तरह से इस फल की प्राप्ति होगी, इसलिए मैं ये पूजा कर रहा हूं या कर रही हूं, तो ये नहीं करना है। आपको आप गुप्त रूप से मां लक्ष्मी की आराधना कर रहे हैं तो ये बात सिर्फ आपको पता होनी चाहिए या आपके परिवार में जो लोग हैं उन्हें पता होनी चाहिए। आपको 9 से 10 के बीच या तो स्नान कर लें, स्नान नहीं कर सकते हैं तो हाथ पांव धोकर साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। वस्त्र आप गुलाबी रंग के धारण करें और गुलाबी आसन पर ही बैठकर आपको मां लक्ष्मी की आराधना करनी है। आसन गुलाबी ना हो तो लाल आसन भी चलेगा। इस तरह से आप मां लक्ष्मी की आराधना करें और गुलाबी रंग का कपड़ा आपको बिछाना है। एक चौकी ईशान कोण में पहले डाल लें और अपने घर के ईशान कोण में एक लकड़ी की चौकी स्थापित करें। उसके ऊपर आप लाल रंग का वस्त्र बिछाएं या गुलाबी रंग का वस्त्र बिछाएं। गुलाबी रंग हो तो सबसे अच्छा है। उसके ऊपर आपको श्रीयंत्र स्थापित करना है और उसके ऊपर आपको अष्टलक्ष्मी की एक तस्वीर भी स्थापित करनी है। चौकी के ऊपर श्रीयंत्र और अष्टलक्ष्मी की तस्वीर स्थापित करें। उसके बाद आपको शुद्ध घी का एक दीपक जलाना है। कर्मसाक्षी दीपक सबसे पहले जलाना चाहिए और ताकि हम उसके बाद ही हम पूजा करते हैं। कोई भी जब पूजा करते हैं तो सर्वप्रथम हमको घी का कर्मसाक्षी दीपक जला लेना चाहिए। उसके बाद आपको क्या करना है, एक थाली लेनी है और उसमें आपको 8 दीपक और जला लेना है। मिट्टी के छोटे छोटे दीपक मिलते हैं, आप वो दीपक ले। 8 दीपक जलाने, सबको शुद्ध घी से जलाना है। धूप दीप नैवेद्य अर्पित करें। मां महालक्ष्मी की लाल पुष्पों की माला मां लक्ष्मी को अर्पित करनी चाहिए और लाल पुष्प महालक्ष्मी को अर्पित करें। इस तरह से आपको मां लक्ष्मी को सफेद मिठाई का भोग लगाना है। उसके बाद आपको अष्टगंध से श्रीयंत्र और अष्टलक्ष्मी पर भी आपको तिलक करना है। कमल गट्टे की माला आप हाथ मिले और आप मंत्र जाप करें। इससे पहले आप मां लक्ष्मी को स्मरण करें। मन ही मन आवाहन करें कि हे मां लक्ष्मी, आप मेरे घर में विराजित हो, स्थायी रूप से आपका मेरे घर में वास हो। इस कामना से मैं ये मंत्र जाप करने जा रहा हूं या करने जा रही हूं और आप संकल्प लें कि कितनी संख्या में आप इस मंत्र का जाप करेंगे। मंत्र जाप का संकल्प लेना आवश्यक होता है। आप एक माला जाप करेंगे या 5 माला करेंगे या 11 माला करेंगे, अपना समय देख लीजिए और आप जितनी अधिक संख्या में मंत्र का जाप कर सकते हैं उतनी अधिक संख्या में मंत्र जाप का संकल्प लें।
ग्यारह माला, इक्कीस माला, इक्यावन माला, क्योंकि जितना अधिक हम मंत्र जाप करेंगे, मंत्र एक शक्ति है, एक एनर्जी है, जिसका प्रभाव जो है वो कुछ समय के बाद हमें मिलने लग जाता है और निश्चित ही मिलता है। तो जो आप जितनी मात्रा में मंत्र जाप करना चाहते हैं, संकल्प लेकर इस मंत्र का जाप शुरू करें। आपको मंत्र जाप करना है। कमल गट्टे की माला से मंत्र है। मंत्र ऐहरी श्री अष्टलक्ष्मी ऐहरी सिद्धे मम गृहे आगच्छागच्छ नमः स्वाहा। आप इस मंत्र का जाप अपनी इच्छानुसार जितनी संख्या में कर सकते हैं करें। कम से कम एक माला करें, ज्यादा से ज्यादा आप जितना कर सकते हैं करें। जाप पूरा हो जाए उसके बाद जो आठ आपने जलाए हैं घर के आठों दिशाओं में स्थापित कर दें और कमलगट्टे की माला को आप तिजोरी में स्थापित कर दें। तो ऐसे में जब आप हर बार आप हर शुक्रवार को ये उपाय करें, निश्चित ही आपको पहले शुक्रवार में भी फर्क पड़ेगा। अगर आप अधिक संख्या में मंत्र जाप करते हैं तो, लेकिन अगर आप हर शुक्रवार को कंटिन्यू करते हैं इस उपाय को, इस मंत्र जाप को, आपके जीवन में हर सफलता की प्राप्ति हो जाती है। चाहे आपके व्यापार में कोई कमी हो वो भी आपकी दूर होगी। आपके किसी भी तरह की समस्या है, जैसे कि अष्टलक्ष्मी की आराधना आप कर रहे हैं तो अष्टलक्ष्मी की आराधना से हर तरह की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। हर बार जब आप माला का जाप करें तो माला ले जाकर आप अपने धन रखने के स्थान पर, जहां पर भी आप पैसे रखते हैं उस स्थान पर रख दें और फिर जब अगले शुक्रवार को आप रात्रि में जाप करें तो उसी माला से करें और फिर वो माला अंदर आप रख दें। इस तरह से माला वो सिद्ध होती जाएगी और माला ही वो आपकी इतनी सिद्ध हो जाएगी कि आप जब धन रखने के स्थान पर उसे रखते हैं, आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी, धन का अभाव नहीं होगा। दोस्तों, परिश्रम के बावजूद अगर धन की प्राप्ति नहीं होती है या धन की कमी बनी रहती है तो ऐसे में मां लक्ष्मी की आराधना करने से निश्चय ही मां लक्ष्मी की कृपा हमें प्राप्त होती है और जो परिश्रम हम करते हैं उसमें हमें सफलता प्राप्त हो जाती है। इसलिए इस प्रयोग को जरूर करें। इस प्रयोग को करने से किसी भी तरह से आपके घर में धन का अभाव नहीं रहेगा। उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको जरूर अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए थोड़ी सी भी लाभदायक हो, थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। कमेंट करके मुझे जरूर बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। कमेंट बॉक्स में जय महालक्ष्मी जरूर लिखें। नमस्कार।